लोख पैदल न जाके ऐसे घोड़े खचरों में जाते हैं और ऐसे घोड़े-खचरों की ना में इयहां पर जान चलिए आती है कि फिसल जाते हैं बेचारे बेज़वान हैं बोल नहीं पाते थे जितना वज़ा वज़े के क्राइज आप Attí नки आठव तो दोस्तों यहां से आपको घोड़े खचरों का एक रूट अलग से मिल जाएगा जहां से घोड़े खचर अलग हो जाएंगे और तो गाइस अभी हमने ना उस पार जाना है तो दोस्तों अगर आप केदार नाद आ रहे ना तो आप इस ट्रैकिंग करने में काफी ज्यादा दिक्कत होगी और यह आपके लिए काफी ज्यादा हैल्पूल होगा क्योंकि हमने यहां से लगबग 19 किलोमेटर की ट्रैकिंग करनी है जो कि हुए हमें इस लाटी के सहारे हमे काफी ज्यादा इजी होगा तो फिलाल अभी हम लोगी लाटी पगरे लेते तो यह हमें जो लाटी पड़ी है यहां से चालीस रुपे की पड़ी है और बागी इसको लेके हम निकलते हैं आगे की तरफ कि तो बहुत है हमने केदारनाथ का यह मंदिर ले लिया है और अभी इसको लेके जाएंगे हम उपर और उसके बाद हम तो हम पूजा करके ना उसको ले जाओंगा अपने घर पे और मंदिर में अपने लग्ट अब यहां से ले लिया है अपने लिए मेडिसन वगएर लेके तो आयते हम लोग लेकिन वह बैग में रहे जहां रखा था तो अब यहां से लेके जा सकते हैं और यहां से कितने का है यह पांसो रुपे का अगर आपने इसको यूज नहीं किया और आप वापस ला रहे ना तो आप यहां पर रेटर्न कर सकते हैं 200 रुपे आपको चार्ज पे करने पड़ेंगे वाकि 300 रुपे आपको आपको आपस मिल जाएंगे तो इस फिलाल निकलते हैं केदारनाग की त जालते हैं युचे की तरफ कर दोस्तों अब हम लोग पांज गये हैं गौरी माई के मंदिर में यह है सामने गौरी माता का मंदिर और यहां पे छोटा सा कुंड है और दोस्तों यह हैं गौरी माता जी का मंदिर और कहते हैं कि यहां पे गौरी माता जी ने तपश्या करी थ करने के बाद अब हम जा रहे हैं गरम कुंड की तरफ दोस्तों यह है सामने गरम कुंड और यहां से स्नान करने के बाद ना सीधे निकलते हैं अब हम लोग यहां पर निकलते हैं के दारनाथ की तरफ तो दोस्तों मैं पहुंच चुका है घोड़ा पड़ाओ और यहां से आपको घोड़े खचर वगरा मिल जाएंगा अगर आप घोड़े खचर से जाना चाहते हैं तो मैं उनसे ना इक बाद चार्ज पता करके आपको ब यहां से आपको जो घोड़े खचर हैं वह आपको मिल जाएगा पैनतालीसो रुपे में चारजार पांट सो रुपे में उपर किदर ना तक बाई यहां पर जगह जगह बेना ऐसे खच्चर वालों ने ऐसे जाम लगा रहा है ना कि पैदल वालों को तो भाई बिल्कुल जगह ही नहीं मिल रहे हैं तो बड़ा दिख्चर आने वाले हैं कुछ जाने वाले हैं बाई अगर आपने इस तरह से प्रिक्तू में जाना है न तो इसका चार्ज वजन के इसाब से चला जाता है यहां पर और मैंने पता किया तो तो बीस किलो से 30 किलो के बीच लगबग 5-6 जार रुपए है जो आपको केदर ना तक लेजाएगा और 60-80 किलो के बीच का यहां पर तो अब यहार हम लोग तो पैदल पैदल ट्रैक करते हुए जाएंगे अब यहार है तो गाईस कुछ इस तरह से पिट्फू में लेके जाया आता है यहां दो भाई अपने पैदल नी जाया जारा है लेकिन यहां पर पतानी कैसे यह अपने पीट में लेके जा रहे हैं यार मतलब सल्यूड और उपर से जानी के गिर रहा है हुआ है कि यहां यहां अधनी में पैदल स्वारे जांड को तो थ człowieょ ए फिसल जाते हैं वेचारे बेघवान रही हैं बोल नहीं पाते है जितना वजद इंको शायना होता है उससे कई जादा उनके डाला जाता है जिसकी वैसे ऐसी condiition होती है तो आब दस्तों अपने साथ इस तरह की पानी की भूतले के आपको रस्ते में पाणी नियांगे इत्नी जाना कि आपको 50-100 रूपे तक कि आपके देने को देने पड़ जाएंगे आप इसको वीडियो भी ले रहाथा दॐ नाराज होगा वाई अब रवा इस ये हम लोग और वहो मुद्वा व्यां के स्कषय आ contributed कि क्षासरा आज डिरे अच्सिकलिस ये भी Надो अ क्रूंध धर फी नियु decre लें आर थी है होरा भभादेव लग दोटो चलते चलते अभी हम लोग नहीं है और अभी हम पे कुछ खापी लेदे हैं तो थोड़ी यहाँ पे लूगते हैं और कुछ खापी लेते हैं तो थोड़ दच मेरे का ओडर दीया है खाने थी तो काफी जादा है, यहां पे बाद महिंगा मिल रहा है, क्योंकि पचाउस रुपे हमें मैगी स्थी, मह हुआ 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 है तो दोस्तों हमें अभी वहां तक जाना है तो अभी मैं एक बनत नीचे मैं की खाने के लिए गए रुका हुआ था तो वहां पर एक चीज ना बहुत ज्यादा अच्छी लेकिवी थी कि केदारनाथ दूर है लेकिन जाना जरूर है तो दोस्तों यहां से आपको घोड़े खचरों का एक रूट अलग से मिल जाएगा जहां से घोड़े खचर अलग हो जाएंगे और बागी इस रूट में आपको मिलेंगे बड़ उतने ज्यादा नहीं मिलेंगे जितने हमें पहल तो दोस्तों इस केदारनाथ की आत्रा में ऐसी दिक्कते आएंगी लेकिन हमें पहुझना है बावा केदारनाथ के बास तो सचे मन से आओ और बावा जी के दर्चन करो और भीगते हुए बाई बारिस ने तो अला की मागौल बना दिया है यार बजाई आ गया मतलब अभीता क इतनी ज्यादा घर्भी हो ली थी और अभी बारिस पर लीना तो अला की मज़ा आ रहा है तो अभी चलते हैं और इस बारिस का मज़ा लेते हुए और वैका झाइज रस्ते में को इस तरह से खूबसूरत और प्यारी नजारे आपका दिखाएंगे जो कि आपके ना रहो यह ख status काफी ज्यादा खतरनाक और खतरना पिर नहीं कह सकते काफी कंपी ज्यादा है क्पी ज्यादा मज़ा आ रहा है रां है लिए वडुषक का साथ मेंदा कोट और साथ में यह जो टंडा है ना यह स्टिक आपने साथ में लेकर चलनी पड़ेगी तब ही आप यह ट्रैक कम्प्रीट कर सकते हैं यह आपको बहुत ज्यादा अधिक्कत होने वाली है कि अधिक अधिक आपको अधिक्षा जाता है जो खचर खचरों के लिए बना हुआ है तो इससे ना खचर गोड़े पगर जाते हैं और यह रास्ता है यह है पैदल रास्ता तो अभी चलते हैं पैदल रास्ते में तो शिक्षाइश अभी ओस पार जा शरू लकबर गलोट अब रैंपर घृच्एंदधर नहीं अिना उर जया जूदी जादा नहीं कर इस तरह है तो भाई रुकते रुकाते ऐसे आ रहे लेकिन हालत खाब हो भी सच मैं मतलब फ़र्स एक्सपीरियंस था कि इतना लंबी ट्रैकिंग इतने ज्यादा मतलब लगबग 19-22 किलो मेटर की हमने ट्रैकिंग कर यह फर्स टाइम था क्यूंकि दो तीन चार किलो मेंटर तो खैर हमने कर आई है लेकिन फ़र्स टाइम है तो ह तो फिलाल निकलते हैं अपना से प्टा प्ट तो हमें न कुछ इस तरह से अकर बैटने के लिए कहीं भी मिल जा रहे है नहीं कि भी बहुंश जा रहा हैं तो भाई यही मेरे पीछे पूरा ग्लेशियर है और इस ग्लेशियर को क्रॉस करते हुए आगे निकलते जा रहे हैं हम लोग यहां पर ना को सीडी टाइप के जी बना रखिये ग्लेशियर भी और बागी धोड़े खचरों तो ने उगर बना हुआ है तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच गये हैं कैम्प में और अभी यहां से केदारनाथ लगबग एक किलोमेटर है तो मॉर्निंग में लोग एक किलोमेटर तो ट्रेक कर लेंगे बागी इस तरह से कुछ अपना यह कैम्प है और तो बागी इसका क्या चार्ज पड़ा और रही है वह मैं आपको नेक्स वीडियो मताऊंगा तो फिलाल इस ब्लॉग को ही पर एंड करता हूं उमीद करता हूं आपको आज का व्लॉग पसंद आयोगा पसंद आयो तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मिलते हैं फिर से किसी नेक्स व्लॉग में तब तक के बाई!